देखो एक्चुअली एक प्रधानमंत्री हुआ था 90, आपको अगर पता होगा, जैसे नहीं आपको पता नहीं होगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत दिन वो नहीं रहे थे, लेकिन बहुत एक बड़ा काम करके विदेश नीति में चले गए थे। जैसे होता यह है कि जब नरसिम्हा राव की सरकार 96 में गठित हुई थी और 99 सॉरी 1991 में 96 तक चली थी, तो 96 में वो गवर्नमेंट अल्पमत में फिर कांग्रेस आ गई, तो उसके बाद फिर आया राम गया राम की सरकार होने लगी। मतलब दो तीन वर्ष 99 तक, जब तक कि फिर एक बार बीजेपी नहीं आ गई तो एनडीए की सरकार, तब तक वही आया राम गया राम का खेल चला था। उसी में एक एक वर्ष के लोग आते थे। 98 में देवेगौड़ा प्रधानमंत्री हुए थे, उसी समय उथल पुथल में आई के गुजराल प्रधानमंत्री बन गए थे। तो खैर प्रधानमंत्री बने थे, उनका टेन्योर कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन विदेश नीति में उन्होंने एक दे दी गुजराल डॉक्ट्रिन। वो गुजराल डॉक्ट्रिन में उनका ये कहना था कि पड़ोसियों के साथ जो अपने संबंध है, वो पड़ोसियों के साथ अपने संबंधों में हमें ज़्यादा देने के लिए तत्पर रहना चाहिए और उनसे कम उम्मीद हमें रखनी चाहिए। तो अगर हम उन्हें ज़्यादा देने के लिए तत्पर होंगे और उनसे कम उम्मीद रखेंगे तो फिर तो फिर हमारा, हमारी तरक्की होगी और हम आगे बढ़ेंगे, या हमारे माने पड़ोसी देशों के साथ हमारे संबंध प्रगाढ़ होंगे। मतलब हम उनसे उम्मीद ना करें कि वो उतना ही दे जितना हम दे रहे हैं, हम ज़्यादा देने के लिए तत्पर हैं। तो हम आपको बताते हैं 98 की बात है, उसमें मेरा एक स्टूडेंट, अभी अभी सीनियर वो आ, आ, मतलब प्रॉपर आईएएस नहीं हुआ था, वो एलाइड में गया था, लेकिन अभी सीनियर अधिकारी है। उससे प्रश्न पूछा तो आज तक मेरे जहन में है कि बोर्ड में, यूपीएससी बोर्ड में प्रश्न पूछा था, गुजराल डॉक्ट्रिन क्या बकवास है, क्या वह कौटिल्य का जो राजमंडल व्यवस्था है वो राजमंडल व्यवस्था के खिलाफ नहीं जाता है? अब कौटिल्य का राजमंडल व्यवस्था मैं अभी आपको समझाने वाला हूं, मैंने मैटर में भी आपको दिया हुआ है, इसलिए उसको पूरा लिख कर तो आप नहीं दूंगा, पूरा लिखी हुई चीज ही टाइप करा के इसमें रखा हुआ है। लेकिन मैं कौटिल्य की विदेश नीति भी आपको बता रहा हूं और अशोक की विदेश नीति, विदेश नीति से उसकी तुलना कर रहा हूं। तो जब यह प्रश्न पूछा था गुजराल डॉक्ट्रिन क्या बकवास है, क्या वह कौटिल्य के राजमंडल के सिद्धांत के विरोध में नहीं जाता, तो उसने जवाब दिया था और उपयुक्त जवाब दिया था। कि क्लास में तो मैंने कराया हुआ था इन चीजों को, तो इंटरव्यू में अच्छा ही मार्क्स था, लेकिन कितना सटीक सवाल पूछा, क्योंकि कौटिल्य अपने अर्थशास्त्र में अपने पड़ोसियों के साथ सावधान रहने के लिए बोलता है, बोलता है कि पड़ोसियों के प्रति सावधान रहिए, और वह एक राजमंडल व्यवस्था में कहा गया है कि आप अपने शत्रु को मित्र राज्यों से घेरिए, और वह कह रहा है कि मित्रता को बढ़ाने के लिए आप ही कुछ दीजिए, उनसे कम उम्मीद रखिए।
जैसे कौटिल्य कहता है कि आपका पड़ोसी आवश्यक रूप से आपका शत्रु हो जाएगा, क्योंकि जो आपका निकटस्थ पड़ोसी है, क्योंकि आपके जो संसाधन हैं और उसके जो संसाधन है वो दोनों संसाधन कॉमन हो जाते हैं। तो चूंकि आपके संसाधन उसके संसाधन से कॉमन है, जंगल है, खनन है, प्राकृतिक संपदा है, तो दोनों का कॉमन है, जल है, जल भंडारण है। इस कारण से क्या होगा कि दोनों के बीच आज न कल संसाधनों के मुद्दे पर तकरार होगी। इसलिए अपने निकटस्थ पड़ोसी से आप सावधान रहिए। और गुजराल डॉक्ट्रिन कह रहा है कि अपने निकटस्थ पड़ोसियों से आप मित्रता बनाइए। तो उससे पूछा गया, तो ऐसे प्रश्नों का क्या होता है कि जब मेरा बल क्यों आपके अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने पर है, मतलब आप लोग तथ्य, आप में से बहुत लोग तथ्य, सर ये क्या है, आप ये क्या है यह भी जान लो, वह क्या है वह भी जान लो, वह क्या है वह भी जान लो, लेकिन आप उत्तर तब लिख सकोगे कि जब उनके बीच आपस में कनेक्टिविटी करके सोच सकोगे। इसलिए मैं हमेशा इस शब्द पर बल देता हूं कि try to be a thinking creature, कि उनके बीच आपस में कनेक्टिविटी जोड़कर, और जब आप उसे सोचने की स्थिति में आ जाओगे तो फिर आपका कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अब एक परीक्षा भवन में पूछा, गुजराल डॉक्ट्रिन, सॉरी इंटरव्यू बोर्ड में पूछा, गुजराल डॉक्ट्रिन क्या बकवास है, क्या यह कौटिल्य के जो राजमंडल व्यवस्था उसके खिलाफ नहीं है? तो उसने कितना सटीक जवाब दिया। उसने कहा कि सर कौटिल्य का राजमंडल व्यवस्था ईसा की चौथी सदी ईसा पूर्व या तीसरी सदी ईसा पूर्व की सच्चाई बताती है। आज हम इक्कीसवीं सदी में हैं जब परमाणु हथियार, रासायनिक हथियार जैसे मारक हथियार आ चुके हैं, और आज हमारी दुनिया भूमंडी भूमंडलीकृत हो चुकी है, विश्वव्यापीकरण आ चुका है, एकीकृत हो चुकी है। तो आज के संदर्भ में गुजराल डॉक्ट्रिन ज़्यादा सटीक है, क्योंकि एक जुड़ रही दुनिया, क्योंकि हमारे ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन लाइंस, इन सब के विकास के लिए आपस में पड़ोसियों के साथ बेहतर संबंध आवश्यक होंगे। इसलिए अगर कौटिल्य का अर्थशास्त्र तीसरी सदी ईसा पूर्व की सच्चाई बताता है, तो गुजराल डॉक्ट्रिन बीसवीं सदी के अंत की या इक्कीसवीं सदी की सच्चाई। तो ये डिपेंड करता है हम कितना सोच पाते हैं, हमारे से कैसे क्वेश्चन पूछता है। तो मैं तो अपने स्टूडेंट को यही उम्मीद करता हूं कि चाहे वो मेंस में क्वेश्चन पूछे, इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे, जहां भी क्वेश्चन पूछे तो आपके पास सटीक जवाब होना चाहिए। ये तभी होगा सोचकर, ये नहीं कि गुरुजी ने बताया था। अब गुरुजी बताएंगे, लेकिन एक समय आएगा कि आप खुद आगे निकल जाओगे कि हाँ ठीक है, अब गुरुजी ने इतनी बातें बता दी तो इतना तो हम खुद से सोचकर जवाब दे सकते हैं। तो जब आप हमसे स्वतंत्र हो जाओगे, देखो आपको दो बातें करनी होगी, पुस्तकों से स्वतंत्र होनी पड़ेगी और मुझसे भी स्वतंत्र होना पड़ेगा।
अभी तो मैं आपको एकदम बच्चे की तरह चारों तरफ से घेर कर लेकर चल रहा हूं, लेकिन एक समय आएगा कि मैं आपको स्वतंत्र कर दूंगा, कहूंगा कि आप खुले आकाश में विचरण करिए, जहां जो मन है बोलिए, जो लिखना है लिखिए, जब आप प्रशिक्षित हो जाएंगे। अभी अगर आपको हम फ्री छोड़ देंगे तो आप गलत पढ़ लेंगे, गलत सोर्स से ले लेंगे और फिर आपको हर एक क्वेश्चन पर कंफ्यूजन आना शुरू हो जाएगा। इसलिए आप मेरे क्लास में रेगुलर रहिए, जो लेक्चर कभी अब ऑनलाइन।